नमश्कार दोस्तों आप देख रहे हैं पन्याल स्टडी के अप्सूल और आज हम डिस्कस करने वाले हैं हपी अलाइट सेर्विसेज एक्जाम 2016 प्री एक्जाम में 200 कोश्टन पोची जाते हैं और नेक्स मार्ग से रहते हैं 200 टाइम आपको दिये रहता है 3 आख्सा तो पार्ट बन अर्डी हम डिस्कस कर चुके हैं यह है पार्ट टू तो चले इस पार्ट की शुरुआत करते हैं नेक्स्ट अन यह कोश्न पोच्ट के साथ तो कोश्ट आपके बाद स्टारट हो रहा है 101 से तो अकर हाप ने फर्स कात नहीं देखा तो आप मिडिया स्क्शन में जा कि उसवेजते हैं और साथ यसाथ अगर आप HS की त्यारी करें हो तो HS की भी हमने प्री की जितने भी एक्जाम अभी तक हुए हैं तो maximum डिस्कस कर चुके हैं तो आप जाकी चेक कर सकते हो और साथ ही साथ हम एरपर बोर की जितने भी एक्जाम होते रहते हैं मार्च मंद में जो अभी हाली में एक्जाम हो हैं वो भी हम डिस्कस कर चुके हैं तो आप लेलिस्ट में जाके बिने चेक कर सकते हो हो सकता है आपके लिए काफी हैल्पल हो आने वाले एक्जाम के लिए आपका कोई भी एक्जाम हो उसके लिए तो चले इस एक साथ वीडियो के शिर्वात करते है फर्स्ट क्वेशन क्या है 101 भारत में जन्ने सुन्दर पिछाई किसके CEO है Chief Executive Officer तो यह है Google की Option A Correct answer है IAT pass out है इंडिया से Next 102 Wheat blast is A Wheat blast क्या है A disease caused by fungus Fungus है होने वाली बिमारी Option D Correct answer है 103 पारिभाशिक शब्द 100 heart beat club तो इसका क्या समंद है किसे समंद है तो Option A अलगलग प्रजाति है जिनकी जो समस्त जंचन क्या है वो या तो 100 है या फिर 100 से कम है तो उनके लिए हम यह word यूज करते है 100 heart beat club Next 104 Stone fly यह किस चीज का indicator है यह वाटर पॉलिशन का Option B Correct answer है 105 105 कि है प्रिट्वी से परिवक्षनिय सूर्य के समान सूर्य के सामने होकर बुद्ध ग्रह कि गुजर्ने की बिविश्य वाने सबसे पहले किस ने की थी तो यह किए की थी कैप्लर के दोरा Option C Correct answer है और अगर आप भी एक्जाम की तारी कर रहे है तो आप भी साथ साथ प्राय कर सकते हो कौन सा कौशन का answer कौन सा रहेगा Next इन में से कौन सा देश है जो Mother's Day आठ माई को नहीं मना था तो वो है Spain Option C Correct answer है 107 जर्मनी की प्रतम महिला Chancellor Angela Markle का वर्तमान टर्म कौन सा है तो 107 का Correct answer Option B तो वो है Third Term Next 108 तो देखी यह करंट फिर की कौशन है आपकी काम के नहीं है बट अगर आपको इनको अच्छी तरीके से देखोगे आप इनका पैटर्न चेक करोगे जो टॉपिक एक्जाम पूछे जा रहे है तो आपके लिए काफी ज़्यादा helpful हो सकते है जो आने वाला आपका प्री का एक्जाम है चाहे अलाइड का हो चाहे आपका एच्छेस का हो तो आप उस चेश को नोटिस केजिए ऐसा मत सूची कि एक्जाम पूराना है तो आपके काम का नहीं है जो लास्ट एकर एक्जाम रहते हैं कितने भी खोई बी हो तो आपके लिए काफी इंपॉटन है उसमें जो पूछे जा रहे हैं जो कॉशन पूचे जा रहे हैं उनका जो mindset रहता है वो आपको rate करना पड़ता है उसी तरीकिस अगर आप exam की त्यारी करते हो तो आपके लिए एक plus point रहता है और आप merit में एच्छे marks ला सकते हो तो चलिए इसके साथ देखते है next question क्या है एक सौट एक सौट क्या है pink shadows यह शब्द किसके बारे में है तो जो मौला है corporate sector में काम करती है उसे रिप्रजेंट करती है तो उसके लिए हम यूज करते है pink shadows तो option A इसका correct answer है next 109 त्रिप्ति दिसाई यह कौन है यह है links अमानता की सक्रिय प्रतिभागी gender equality next 110 महिलाओं के लिए सिंत राष्ट विकास कोश UN Development Fund कि सद्भावन राजदूत कौन है Goodwill Ambassador कौन है 110 का जो correct answer है वो है option D Nicole Kidman next 111 कौन महिला राष्ट रख्ष अपने देश में महावियोका सामना करी है impeachment किसकी हो रही है विहाली में तो इसका जो correct answer है 111 का वो है option C Dilma Rousseff next 112 महिला सांस्तों की संक्या सबसे ज्यादा कौन से देश में है तो correct answer option A Sweden में next 113 निर्भय एक्ट तो यह कब आया था यह आया था 2013 में option B correct answer next क्या है किरन मजुमदार शाह तो यह किस कंपनी की CEO है यह बायो कौन की option A correct answer 115 किस वर्ष अंतरास्टिया इस वर्ष जो अंतरास्टिया महिला दिवस हुआ था उस टाइम पे उसकी जो थीम थी वो क्या थी तो वो थी समता के लिए प्रतिग्या less for parity option B correct answer तो जीतने भी international day होते केस तिन मना जाते हैं क्या थीम थी हारे के एक्जाम में पूछ जाते हैं तो अच्छे से rate कीजी next 16 विशेशकर महिलाओं के लिए बैंक स्तापित करने वाला पहला देश कौन सा है तो वो है पाकिस्तान option A next 117 वर्तबान में विश्व में जैवित्ता की सम्मेदन शिल स्थान hot spot कितने हैं तो वो है 34 118 Olympics के लिए योग्य होने वाली प्रतम भारतिय जिमनास्टिम जिनका नाम है देपा कर्माकर ये त्रिपूरा की रहने वाली है option A correct answer 119 नेमे लिखित टैनिस ख्राडियों में से किसको मादन यानि डोपिंग प्रदोशी पाया गया है तो 119 का जो correct answer वो option C मार या शारप हुआ next 120 Olympic hero के लिए भारत के सद्भावना राज़बुद को पताईए goodwill ambassador कौन है तो इसका correct answer option D search in 109 कर 121 तो इनमें से कौन सा देश है जिसने अभी तक T20 World Cup पर नहीं जीता है तो वो है Australia 122 ace against odds तो ये जो पुस्तक है कि ये किस खिलारी पे अधारित है तो ये है 120 all India badminton प्रद्योकिता जीतने वाली प्रतम खिलारी कौन है बाद भी खिलारी कौन है तो एक सो तेस का correct answer option A प्रताश पादु कौन 124 इस वर्ष सर्विशेष्ट फिलम के रिए किस हॉलिवड फिलम को Oscar Award मिला है तो ये मिला है Spotlight को 125 निमिलिक्त फिलम शक्षितों में से किस को दादा साफ आलके अवार्ड मिला है तो 125 का correct answer option दी मनोज कुमार नेक्स्ट 126 सर्विशेष्ट अबनीत्री का अवार्ड किसे मिला है 2016 में तो ये मिला है राश्टिय फिलम अवार्ड के द्वारा किसे दिया गया है कंगना रनावत को option A करेक्टान से तो देखी जो इतनी भी reward होते हैं award कर दिया जाते हैं कुछ भी होता है तो वो काफी एक पॉर्टेट है कंटफेर के लिए next 127 ओजोन दिवस का बना जाता है 16 सेप्तेमर को next 128 NSBC तो इसकी फुलपाउम पूछी की है तो यह National Skill Development Corporation अराश्टिय कोशल विकास प्राधिकर्ण next 139 उन्नत भारत अभ्यान तो यह किसी से लेटेर है तो यह ग्रामीड उत्थांस से option A करेक्टान से 130 अराश्टिय टेक्लोलोजी दिवस तो इसकी थीम क्याती 1216 में तो देखे जो थीम है वो बार-बार पूछी जा रही है NT का एक्जाम अगर आद देखोगी चाहे है एक्चेस का देखोगी तो इसमें भी थुम हर बार यह थीम पूछी जाती है तो 131 का जो करेक्टान से वो है option D option D क्या है किस स्थान के 16 वर्ष महराजा के साथ केशव चंदर सेन की पूत्री का विवाहा हुआ है तो यह है कूछ बिहार की option C correct answer next क्या है आपको बताना है कि इनमें इससे सुमिलित कौन सा नहीं है तो देखे सबसे पहला है The Indian University Act 1904 में आय था correct है Hunter Commission 1882 correct है next है The Vardar Scheme of Basic Education तो यह 1937 में थी ठीक है The Report of Sadler Commission तो यह आय थी 1970 में तो यह यहाँ पर incorrect है तो option D इसका सही answer है next निम्लिक्त में से कौन RS माज की गुरुकल दल के सदस्य नहीं थे तो पंडित गुरुदत विद्यार थी तो यह नहीं थे बाकी पंडित लेक राम, महत महसराज और लाला मुंशी राम यह तीनों ही RS माज कुरुकल के सदस्य थे option C यहाँ पर correct है 134 अहम दिया अंदोलन किस ने आरम किया था तो यह अंदोलन किस के द्वारा आरम किया गया था 134 का जो correct answer वो option है मेजजा गुलाम एहमत के द्वारा next 135 जो मिल्क दरपन है इसके बारे में कौन से यह सही है तो यह बंगाली का एक नाटक था तो option D correct answer है 136 तो आपको इनमें बताना है कौन से सही सुमिलित नहीं है 18 से स्टूंजर विद्रों की बारे में तो बेकम हजरत महल यह लखनों की रहने वाली थी option D यह ठीक है next है खान बहादूर खान तो यह बरेले के थे तो यह यहाँ पर गलत है तो option B यहाँ पर correct है बाकी नाना साब कानपूर के थे यह सही है राने लक्षिमई जांसी यह भी सही है option B खान बादूर खान मेवात यह गलत है next 137 आपनिवेशिक सरकार ने भारत में income tax कब लगाया तो यह लगाया अठारो सो सास्व में option D correct है 137 का option D next इन में से कौन हिंटू महास सभा के सदस्व नहीं थे तो मोटी लाल नहरू नहीं थे option A correct है बाकी BS मुंशी थे लाला लाज पर तुरह भी थे मदन मौन मालमे भी थे next 139 का है 1920 इसवी के भारतिय राष्टी कॉंग्रेस के वार्षिक नागपूर अधिवेशन में और सयग अंदोलन के मुख्य परस्ताप को किस ने परस्तूत किया था तो यह किस के द्वारा परस्तूत किया गया था यह किया था चितरिंग जिंदास के द्वारा सी आरदास ऑप्शन सी करेक्ट अंसर है 140 भारति राष्टी कॉंग्रेस में द्वित्य सवी ने अवेग्या दोलन कब शूरू किया तो 140 का जो करेक्ट अंसर है वो अप्शन दी 1922 में 141 गांधी जी ने कॉंग्रेस के किस अधिवेशन के अधिवेशन की हिए थी तो 1924 में बेल काम आधिवेशन होआ था और फर्स्ट और लास्ट बार गांधी जी ने अधिवेसन में अधिवेशन की थी तो option D बेल कामकरेक्ट अंसर है 142 ffff कौन सा सत्र पर गिरा था जिसमें गांधी जी ने जो अंतिम शस्त्र रहता वो खर्दाल वो अपनाया था तो वो थी एहमतावाल टेक्सटाइम में स्ट्राइक तो option A correct answer है 143 143 क्या है जो पहली भारतिय वैधानी परिक्षा इंडियन सिवल सर्वेसिज ये सबसे पहले काँ पर वी थी तो ये वी थी एराबाद यूपी में option D correct answer है next गांधी जी ने अपने शिक्षा की योजना को क्या नाम दिये था तो यह वो थी वर्धा स्कीम option B correct answer है next 145 गांधी जी ने अपनी विज़ार धारा के तीन से डांतो को किसके संबर्क में आने से लिया तो ये लिया था जॉन रस्किन की जो बुक थी unto the last तो इससे लिया था option B correct answer है 146 गांधी जी का सत्पे ग्रह सत्पे और अहिंसा पैदा दी था option E correct answer है उनकी तो में शास्त्र थे एक सत्पे और दूसरा अहिंसा 147 निमलिक्त में से Congress Socialist Party का कौन सदसे नहीं था तो जै परकास्ट नगाण ये सदसे थे अचारे नरेंद विए भी सदसे थे मेनू मसानी ये भी सदसे थे बढ़ करतार सिंग सरावा ये सदसे नहीं थे तो option B यहां पर correct answer है नेक्स्ट 148 भारत छोड़ों अंदोलन के दवरान कहां पर समांतर सरकारे सत्तम में नहीं आई तो वो सूरत में नहीं आई थी 148 का option E correct answer है नेक्स्ट फोन दियर है ब्रिटिश पर्दान मंतरी एटली ने ब्रिटिश पार्लेमेंट में भारत को कब जोन के सत्ता है वो ट्रांसपर करने की बात की थी तो ये की थी 30 जोन 1947 में important question है और जो पर्दान मंतरी थी वो कौन थी एटली यह ने important है next 150 तो आपको बताना है कि जो सही क्रम कौन सा था वाइस रैका इंडिया में तो सबसे पहले थे Lord Reading फिर Wellington फिर लेलिंट गो और उसकी बाद वेवल तो 150 का जो correct टांसपर वो option C 4 3 1 2 option C next 51 151 सिंचाई coverage की अधार पे आपको बताना है अधिक्तम से निवनितम सबसे जादा सिंचाई काहां पे होती है irrigation काहां पे होती है उसके बाद कम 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 तो पंजाब हर्याना योपी बिहार option A correct answer है 152 152 के है RBI की वार्षिक रिपोर्ट के इंसार 2012 के किस राज़े में सबसे कम गरीबी थी 2012 की रिपोर्ट के इंसार तो योए थी कुवाँ में option C correct answer next क्या है budget अनुमान 2016 17 के इंसार वे निवेश विभाग का पुर्ना नामांकन यह होगा तो वो क्या होगा 153 का correct answer option C DIPEM option C correct answer next 154 trips or trims इसका समन किस के साथ है तो यह है get के साथ जिसके फुल पॉर्म है general agreement on tariff and trade जो बनाया गया था 1947 में 30 October को और उसके बाद इसकी जगा पे आया था WTO जिसे World Trade Organization के नम channel रता है जिसका हेरकॉर्टर है जनिवा में और total जो उसके member है वो है 164 last इसमें जुड़ा था अफगानिस्तान next 155 भारत में टक्निकी माद्यम के द्वारा सेवाओं की प्रभारी delivery कौन सही दर्शा रहा है efficient delivery of services through technology in India is well defined by तो वो है DBT और GM के द्वारा तो DBT क्या है direct benefit transfer और J से बन गया जन्धन A से बन गयादार और M से बन गया mobile next 156 2011 की जन्गरना के अनुसार भारत में अधिक्तम शहरी और अधिक्तम ग्रामिन जन्षन के किन राज्यों में है तो as per option है correct answer option C महारास्टर में सबसे ज़्यादा शहरी लोग है और उत्व देश्ट में सबसे कम सबसे ज़्यादा ग्रामिन लोग है 157 निम्रिक्त में से किसने भारत में गरीबी के आखात को नहीं मापा incidence of poverty को नहीं मापा था तो 157 का correct answer option भी राज कृष्णा नेक्स्ट 158 अन्तुदे दिवस कब मना जाता है 158 का correct answer option ए 25 सेप्टेंबर को नेक्स्ट 159 इनमें से कौन सा संगटक भारत निर्मान का हिस्सा नहीं है 159 का correct answer option ए सवचता भारत निर्मान का हिस्सा नहीं है ग्रामी टेलिफॉन पेजल सिंचाई ये भारत निर्मान के हिस्से है सेप्टेशन इसमें नहीं आथा option ए correct answer 160 है रडे योजना किसके द्वारा लांच की गी थी तो 160 का correct answer option ए ये की गी थी शेहरी विकास मत्राले द्वारा 21 जनवरी 1915 को 2015 को अर्बन ड्वेल्मेंट मिनिस्ट्री के द्वारा 161 निमिलिक्त में से कौन सा गतन भारती सविदान की प्रिस्तावना की समटर में असक्त है तो प्रेम्बल के बारे में कौन सियेजर गलत है तो वो आपको चेक कर नहीं है तो पहले देख लेते हैं यह सविदान की आत्मा है तो यह सही है नेक्स्ट यह भारत की जनता में शक्ती नहीत करता है इट वैट्स पावर इंड़ पीपल आफ इंडिया यह भी सही है नेक्स्ट है यह राज्य को एक संपरपू समाजबादी पंतर निर्पिक्ष संपरदाई यहां पर गलत है नेक्स्ट नेक्स्ट कॉश्टन देखते हैं हमाँ पस क्या है तो इसमें जो गलत था आपका वो था संपरद आईबादी बाकि समाजबादी पंतर निर्पिक्ष लोगतांतरिक गर्नराज्य और संपरपू यह सही है यह इसमें नहीं आता नेक्स्ट निमलिक्त में से कौन सी सवतरता भारती सविधान में वर्नित सवतरता कैधार में उलेकित नहीं है तो 162 का जो करेक्टांस रहे वो आप्शन से ही विरोध करने की संदरता फ्रीडम आफ प्रोटेस्ट तो यह इसमें डिफाइन नहीं है बाकि सबी इसमें डिफाइन है तो डिफाइन क्या है फ्रीडम आफ स्पीच एन एक्स्पेशन फ्रीडम टू असेंबल पीस्पुली विराउट आर्म्स फ्रीडम टू पैक्टिस एनी प्रोफेशन तो यह आपको सबीदान के द्वारा बट यह नहीं है विरोध करने की सबीदान के द्वारा संपत्य के अधार को मौलिक अधिकार की सूची से हाट आ दिया था और उसे आर्टिकल 300a में डाल दिया गया था तो 163 का करेक्ट अंस्रॉप्शन डी वो थी 44th amendment इसके बाद जौब का right to property था उसे legal right में convert कर दिया गया था और यह जो amendment है यह हुई थी 1978 में तो यह भी important है बेट भी important है और आर्टिकल आ जाता है 300a तो जोले next question देखते है निमलिक्त में सही मिलान कीजी तता नीची देए संकेत सुची को सही उत्तर से चुनिए तो आपको article match करने है कौन सा article किसीज के लिए आपके पास क्या है तो फर्स्ट आपके पास क्या है बित आयोग finance commission कौन सा article है आपका तो यह है article 280 option 4 correct answers का next आपके पास है संग लोग सिवायोग UPSC है तो यह कौन से article में आता है तो यह आता है article 315 में next है चुनावायोग election commission election commission आता है article 324 और next है commission for backward classes तो यह आता है article 340 में तो इस तरह से आपके नहीं match कर सकते हैं तो option B correct answer है यहां पर करते हैं election में participate नहीं करते तो 165 का correct answer from D राज्य विधान परशदों की निर्वाटित सदस है तो जो state में legislative council होती है उसके members में participate नहीं करते हैं तो participate कौन-कौन करते हैं तो यह भी important है elected member of a legislative assembly of a state जो हमारे MLA हम जुनते हैं वो इसमें vote करते हैं elected member of a both of a legislative here, elected member of a וearth जो elected member होते हैं जैसे हमिए election होने वाले है तो जो भी चुनके सदसे जाते हैं तो वो vote करते हैं उनके लिए और elected member of a, rolledray sabah और जो elected member होते हैं MP जो होते हैं वो भी president के लिए vote करते हैं next 166 number मेंसे कौन सा कतन भारत की उपरास्टवदी के बारे में गलत है तो 166 का जो correct answer है वो है option D option D क्या है English में पढ़ते है he can be removed from his office by impeachment तो ये इसमें गलत है तो इसमें सही कौन कौन से है he acts as a president during the absence of president अगर president नहीं है तो as a president वो act करते है next है he is the ex-official chairman of राजसभा जैसे ही वो उपरास्टवती बनते है तो साथ है साथ वो राजसभा की chairman में बन जाते है तो उसे कहते है ex-officio एक आउ के पास पहले से एक के साथ एक automatically लिए जमिल जाते है तो उसे कहते है ex-officio next है he is elected by electoral college comprising members of parliament तो ये इसमें correct है option D यहाँ पर गयलत है next 167 धन विदेक के पारित होने को राजसभा अधिक्तम कब तक विलम कर सकती है the राजसभा can delay the passage of money bill for a maximum period of तो money bill को कितने टाइम तक लोग सकती है राजसभा 167 का correct आउप्शन डी तो विक्स यानि 14 देन तक तो option B correct है यहाँ एक question यह पुचाते है तो सबसे last में कौन बदाता है कि एक जो bill है वो money bill है या फिर नहीं है तो speaker of लोग सभा वो decide करते है whether money bill is money bill or not next 168 नेमलिक्त में से लोग सभा अदेक्षों के कारेकाल का सही करम कौन चा है तो speaker का कारेकाल आपको बताने है पहले कौन से speaker थे उसके बाग कौन थे तो 168 का जो correct answer वो option A तो सबसे पहले थे गनेश वासुदेव मावलंकर जीवि मावलंकर next है सरदार हुकम सिंग उसके बाद नेलम संजीव रेड़ी और उसके बाद सुमित्ब्रा महाजन तो ये करही करम है सही करम है इसका तो option A correct answer है next 169 नेमिन में से लोकसभा की सबसे बड़ी समीती कौन सी है 169 का जो correct answer है वो option C वो है estimate committee प्राप्लन समीती 170 नेमिन में से कौन सा कतन धर्म की सुतनतता के यदार में सही नहीं है right to freedom of realism की बारे में सही कौन सा है नहीं है तो 170 का correct answer option D ये सही नहीं है धर्म की सुतनता में धर्मांतर की सुतनता समीने थे freedom of religion includes freedom of conversion तो ये इसमें सही नहीं है बागी इसमें सही है तो सही देखते कौन से है सही कौन सा है पहले freedom of religion is listed from article 25 to 28 तो इस article में आता है freedom to religion next है freedom of religion includes a right to profess, practice and propagate religion तो ये सही है freedom of religion gives freedom to establish religious institution तो ये सही है बाकी आपका option D यहां पर गहले थे तो option D सही answer इसका next 171 अब भारत की किस सविधान सशोदन द्वारा मत्रदिकार की आयू 21 वर्स से गटाकर 18 वर्स कर दिए थी तो पहले वोट देनी का अधिकार 21 वर्स के बाद था अब 18 वर्स के बाद भी वोट दे सकते हैं तो ये कौन से शोदन में किया गया था 171 का जो करेक्टांस है वो option A 61 जो amendment हुई थी वो इस से लेटीड हुई थी तो चलिए next question देखते हैं 61 amendment और नहीं हुई थी 1989 में तो कई बार आपसे ये year है वो भी पूछी जाती है तो वो भी important है next question देखते हैं और amendment जो की जाती है वो आर्टिकल 368 के अंडर की जाती है तो आपसे के विए amendment का आर्टिकल भी पूछा जाता है तो आर्टिकल 368 amendment के लिए next 172 नेमन मैंसे किसे बारती निर्वाचन आयोग ने हाली में electronic voting machine के इंतरगत समिलित किया है तो 172 का जो correct answer वो आपसंसी नोटा none of the above next 173 नेमन मैंसे कौन सा राजनेतिक दल भारत की चुनाव आयोग द्वारा वर्गी के शेन के अंतरगत नहीं है तो वो देखते हैं कौन सा नहीं है इसमें 173 का correct transaction भी तो वो है चेत्रिय दल यानि original party तो ये इसमें नहीं है था next 174 अब पी आईल के फिल फॉंक क्या है तो 174 का correct transaction यह पब्लिक इंट्रस्ट लेटिकेशन जन हीत याज़ का next 175 निमन मेंसे कौन सा विशह है समवर्टी सुची में समलेत नहीं है तो concurrent list में कौन सा नहीं आता जिसमें state और union दोनों फैसलिल नहीं सकते हैं तो correct transaction नहीं तो वो है agriculture agriculture इसमें नहीं आता concurrent list में तो next question देते 176 निमन मेंसे कौन से राज्य में द्वी सदनी विधाई का नहीं है तो which one of the flowing state does not have bicameral legislation जिसमें अपकी MLA भी होते हैं legislative council भी होती है और legislative assembly भी होती है तो वो कहां पर नहीं है तो वो है आपका हिमाज़ पुदेश 176 का option D correct answer है 177 तो यह क्या है आपके पास निमन मेंसे सही मिलान कीजिए और नीचे दीगी संकेत सुची की सही उत्तर दीजिए तो आपको match करना है कौन सा article किसके रिए है तो चलिए match करके देखते हैं तो first हमापास किया है first हमापास है इंग्लिश में पढ़ते है right to constitutional remedies सेवेधानिक उपचारों का अधिकार तो यह आता है article 32 next है uniform civil code article 44 next है free legal aid तो यह है article 39A और next है जम्मो किश्मेर के लिए कौन सा article है article 370 तो यह जम्मो किश्मेर का article 370 यह काफी बढ़ा एक्जाम पूछ रहते है और जो first है सविधानिक उपचारों का अधिकार article 32 जैसे soul of consciousness भी कहते हैं यह भी काफी बढ़ा एक्जाम पूछ रहते हैं तो correct answer जिसक होगा option A next देखते हैं 178 शिक्षा के अधिकार को सविधान की किस अनुच्छेत के अंत्रिगत समिलित किया गया है तो यह आता है article 21A के अंदर 178 का correct answer है option C और यह जो शिक्षा का अधिकार है इसे एड किया गया था 86th amendment में जो है थी आपकी 2002 में और इसमें जो age आती है वो आती है 6 से लेगी 14 वर्ष की बच्चों के लिए next 179 भारती योजना आयोग का नहनाम क्या रखा गया है तो यह रखा गया है निती आयोग option B correct answer है और comment section में comment क्रिके बताई कि यहां पर निती की full form क्या है एक्जाम में पूची आती है रखिवर नेक्स्ट क्या है निमलेकित राजनितिक तलो को उनके चुनावजिनों के अधार पर आपको मिलाना है किसका चुनावजिन कौन सा है तो 180 का जो correct answer है आपके पास है तो उचली match करके देखते हैं भाजपा यह तो सब को पता है पाजपा का कमर है नेक्स्ट हम आपास है मंसे मारास्टन नमनर्मान सेमना जिसके जो में लीडर है वो है रास्ठाकरी तो इसका जो correct answer है वो है option यह मंसे का है रेल इंजिन नेक्स्ट है आम आदमी पार्टी तो यह में सभी जानते है छाडू और नेक् आपके पास है लाल टेन तो इस तरह से आप मैच कर सकते हो अभी election होने वाले हैं तो election से लिडर हो सकते हैं काफी सारे आप से question पूछी जाए तो election से लिडरी जो भी question exam बनते हैं तो उनको चैसे इत्यार कीजिए तो यहां जो correct answer था बोधा option भी आपके पास है और आपको नह निमलिक्त मैंसे कौन से एक उदावरी नदी की साइक नदी नहीं है तो ट्रिब्यूटी कौन से नहीं है 181 के जो correct answer बी दो दोगा तो option बी यहां पर correct answer next 182 निमलिक्त मैंसे कौन से एक कराज्य में पोर जोलिक मिर्दा नहीं है तो कहां पर नहीं है यह option A Odisha correct answer next 183 पश्चमी राज्यस्तान किस ओर्जा के विकास के लिए आधर्श्तान है western आज्टन इस ideal place for development of which type of energy 183 का correct instruction बी तो यह है 100 ओर्जा के लिए next 184 किस नगर समयों को भारत के 100 smart नगरों की सूची में नहीं रखा गया है तो कौन नहीं है इमें smart city में नहीं आता 184 का correct answer option D हावडा वर्दमान और सेली गोड़ी तो यह इसमें नहीं रखे गए हैं next 185 दो हचार एक जनगन्ना के अनुसार भारत में million शेहरों की संक्या है तो कितने शेहर है जिन की संक्या million है millions में है 185 का जो correct answer वो option D 35 next 186 निमलिक्त में से कौन सा एक जूट उद्योग के लिए परसित था तो 186 का correct answer option B तो वो है हुगली वैली हुगली गाटी 187 निमलिक्त में से कौन सा एक नया UN framework आपता प्रविंधन से समयंदित है तो 187 का correct answer option C तो वो है के सूच के लिए उप्योग नहीं किया जाता तो इसका जो correct answer 188 का वो आपकी पास है option B option B increase in crude death rate तो यह इसमयाड नहीं किया जाता बाग्यापका increase in total fertility rate increase in female literacy rate increase in life expectancy rate यह सब इसमयाड की जाते तो option B यहां पी correct answer है next 189 भारत में निम्लिक्त में से कौन से एक शित्र में उच्टम जैवीत्ता पाई जाती है तो सब ज़्याद हाई जो highest bio diversity है वो कहां पर पाई जाती है इंडिया में 189 का जो correct answer है वो option यह उत्तर पूर्वी भारत में नॉर्थेस्ट इंडिया में next 190 2011 की जन गर्ना के अंसार भारत में कुल नग्रिय जन संक्या का प्रतिशत कितना है तो तो सिट्यमिक दिन लोग रहते हैं 190 का जो correct answer है वो option ही 31.16 तो आपने एक चिस नोटिस कियोगी जो 2011 सेंसे है उससे काफी सारी question पूछे गये हैं तो जाए हैस का एक्जाम में भी एक question पूछा जाए जो 11 सेंसे से related next 191 वार्न से शहर एक blank का उधारन है किस चीज का उधारन है option D यह cultural city Sanskritic शहर option D correct answer 192 सूखा प्रवावित क्षेतर मुख्यता ब्लैंक के बीच स्तित है तो कहां पे यह इस तरह की इक्षित पाई जाते हैं option D महारास्टर से पंजाव तो यह इसका correct answer है next 193 बाड किसके आसमान वह आकस्मिक वैभार से आती है flood occur due to the electric behavior of 193 का correct answer option C मानसून मानसून की वैसे से आती है next 194 194 क्या है निमलिक्त में से कौन सा एक राज्य वो कंपियर जोन वी में आता है तो जो सिजबिक जोन वी है उसमें कौन सा राज्या आता है option D बिहार इसका correct answer 195 निमलिक्त में से कौन से रिका भारत से होके गुजरती है तो देखिए equator तो नहीं गुजरती है तो यहां से जो गुजरती है वो है आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बाकी जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है वो तो काफी नीच आती है तो यह तो नहीं आती बट आपकी जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो यहां से गुजरती है इंडिया की मेंडियल से ही तो option B correct answer है next 196 निमलिक्त में से कौन से राजे में शिप के लापास है तो हिमाचुपिदेश correct answer है next 197 निमलिक्त में से कौन से पेड़ की प्रजाती ऐसी है जो जंकल में आग के लिए बेहद सुभेद है क्योंकि उसकी पत्ती में तार्पिंग का देल उपस्तित रहता है तो 197 जो correct answer है चेल का पेड next 198 निमलिक्त कत्रों में से कौन सा कतन बुकम्पिया तरंगों के बारे में गलत है अर्थकुएक वेपस के बारे में कौन से चीज़ गलत है इसमें 198 का जो correct answer option A option A correct answer है यह एसमे के बारे में गलत है और सही क्या है इसमें रहली तरंगे अभी केंदर से उत्पन होती है ना कि केंदर से तो यह जो वेप से यह और्गनेट होती है एपिसेंटर से, not the focus और जो प्राइमरी वेप से travel fastest and the first wave recorded on the seismograph तो जो प्राइमरी वेप है वो काफी fastest travel करती है तो यहां पर गलत क्या है longitudinal and secondary waves are more destructive waves than real waves तो यह इसमें गलत है Next 199 नेमलिक में से कौन सा एक जलवाई और परिवर्तन का परभाव नहीं है तो climate change होने से कौन सी इसमें नहीं होती है 198 करेक्ट रांसरप्शन डी deforestation 1 कटाव तो यह नहीं होता है climate change होने से but glacier कप लेग पिगलना तो यह भी climate change से होने से हो सकता है और coral bleaching इससे भी हो सकता है और cold wave and heat wave तो यह भी climate change होने की वज़े से हो सकता है next 120 नेमलिक्त में से कौन से भारती तक्टी राज्य उष्ण कट्यबंदी चक्रवाद से ज्यादा प्रभावित होते हैं तो कौन से राज्य है जो इस चक्रवाद से प्रभावित होते हैं तो 120, sorry 200 को जो करेक्ट रांसरप्शन है तमिनाड़ू आंदर प्रदेश पूरिसा की जो कोस्टल एरिया है तक्टी एक्षित्र है वो इस ते प्रभावित होते हैं तो यह था पार्ट टू तो पार्ट टू से हमने जो टोटल 200 कोशन थे वह हमने डिसकस कर लिए अगर आपको वीडियो अच्छी लेगी हो या आपको कुछ सजेशन हो या को भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो तो आज की फिलाल इतना है थिंक्यू सुमूद